આગળ વાત કરીએ તો ભાજપ કાર્પેટ બોમ્બિંગ થકી ગુજરાતનો ગઢ જીતવા માંગે છે, જેથી કેન્દ્રીય નેતાઓની ફૌજને પ્રચાર મેદાનમાં ઉતારી છે. એવા જ એક કેન્દ્રીય નેતા રવિશંકર પ્રસાદ સાથે જીએસટીવીએ એક્સક્લુઝિવ વાતચીત કરી, જેમાં રવિશંકર પ્રસાદને સવાલ કરાયો કે ગુજરાતમાં જો આટલી સ્થિતિ સારી છે તો પછી કેમ આખી સરકાર બદલવી પડી? તો કોંગ્રેસ મુક્ત ભારતની વાત કરતું ભાજપ હવે કોંગ્રેસ યુક્ત બની ગયું છે. આ સાથે રવિશંકર પ્રસાદને સવાલ કરાયો કે ભાજપ પાસે કોઈ સારા નેતા નથી, તો પછી શા માટે જેની સામે ગંભીર ગુના નોંધાયા છે તેવા સી આર પાટીલને અધ્યક્ષ બનાવવા પડ્યા?
अभी चुनाव के चुनाव में एक साल ही बाकी था, तब गुजरात का पूरा जो मंत्रिमंडल है वो बदलना पड़ा। जो पहले सीएम थे विजय रूपाणी, उनकी जगह भूपेंद्र पटेल को सीएम बनाया गया। ऐसी तो क्या वजह थी कि रातों रात चुनाव के एक साल पहले ही ये मुख्यमंत्री मंडल बदलना पड़ा? क्योंकि भाजपा द्वारा ऐसा कहा जाता है कि सब सलामत है, सब अच्छा है, भूपेंद्र पटेल ने भी बहुत विकास की कामगिरी की है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं आपसे इसका एक जवाब दूंगा। हमारी पार्टी यह कर सकती है ना। रूपाणी जी पांच साल से मुख्यमंत्री थे, दूसरे का अवसर मिलना चाहिए, क्या गलत है? और उन्होंने बहुत प्रेम से स्वीकारा भी। मैं राजकोट गया था, वो खूब काम कर रहे हैं, जान लीजिए आप, और बाकी लोग भी काम कर रहे हैं। यही तो अंतर है। वो राजस्थान में एक सीएम डिप्टी सीएम का लड़ाई नहीं सेटल कर पा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में रोज लड़ाई होती है उनके मुख्यमंत्री में और उनके हेल्थ मिनिस्टर में, और हमारे यहाँ सब एक हैं। तो हमारी पार्टी अनुशासन में विश्वास करती है और सबको अवसर देने में विश्वास करती है।
सर, ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि भाजपा के जो कार्यकर्ता है, हुद्देदार है, वो कहीं ना कहीं भाजपा के जो अध्यक्ष हैं सी आर पाटिल जी, उनसे नाराज है। तो ऐसी तो क्या जरूरत आ गई कि ये जो क्रिमिनल भी केस दर्ज हुए हैं प्रदेश प्रमुख सी आर पाटिल पर, तो उनको अध्यक्ष बनाना पड़ा? क्योंकि अभी की बात करूं तो अभी बहुत नाराजगी भी है उनके सामने, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, बिल्कुल गलत है। सी आर पाटिल को मैं जानता हूं, बहुत ही योग्य एमपी हैं, मेहनत करते हैं और बहुत ही योग्य अध्यक्ष हैं। और जिस तरह से उन्होंने पूरे भाजपा के संगठन को संभाला है, उसके हम बहुत तारीफ करते हैं। और ये सब जो बातें कर रहे हैं, इसको हम विश्वास नहीं करते।
सर, कांग्रेस ने ये आक्षेप किया था कि उनके ऊपर बहुत ही गंभीर जो गुना गुना है वो दर्ज हुए हैं, कांग्रेस ने ये आक्षेप किया था।
तो कांग्रेस रोज आक्षेप करती है, वो छोड़िए सी आर पाटिल को क्या कहा उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने हमारे माननीय मोदी जी के बारे में, याद है ना? कल ही कहा है ना, रावण कहा है, घटिया बेशर्म बात। तो उनके में क्या लोग सब हत-, हार कर हताश हैं, क्योंकि क्या कहा था सोनिया गांधी ने, मौत का सौदागर। और हमारे नरेंद्र मोदी का हृदय इतना बड़ा है, जितना गाली पढ़ो उतने ही वो आगे बढ़ते हैं, लोग हारते हैं।
सर, अंतिम सवाल, ये जो गुजरात विधानसभा के चुनाव है तो कांग्रेस की बात करूं तो क्या लगता है रिकॉर्ड ब्रेक करने का भी भाजपा ने बोला है, कितना इस बार कितना रिकॉर्ड ब्रेक किया जाएगा?
देखिए, अब मैं नंबर तो आप लोग तय करिए, निर्णायक प्रामाणिक बहुमत मिलेगा, हिस्टोरिक विजय होगी, ऐतिहासिक विजय होगी, कांग्रेस पार्टी की बुरी तरह से हार होगी और आम आदमी पार्टी का खाता नहीं खुलेगा।
सर, सर अंतिम सवाल, भाजपा द्वारा पिछले कई महीनों से ये बयान दिया गया है कि ये जो भारत है वो कांग्रेस मुक्त किया जाएगा और भाजपा का जो वो प्रचंड विजय प्राप्त होगी, लेकिन पिछले कितने समय से तो हम देख रहे हैं कि कांग्रेस के जो नेता है वो कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आ रहे हैं और भाजपा कांग्रेस युक्त हो रहा है, क्योंकि बात देश को कांग्रेस युक्त करने की की गई थी, लेकिन यहाँ पे तो भाजपा कांग्रेस युक्त हो रहा है, उसके बारे में।
नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ लोग कांग्रेस की दरबारी चमचागिरी संस्कृति से ऊब करा रहे हैं, वहां भी तो लोग हैं ना कांग्रेस में, पुराने लोग हैं, तो ऐसी बात नहीं है। एक बात समझिए। और जहां तक कांग्रेस मुक्त भारत का सवाल है तो जनता ही तय कर रही है। अब जनता अगर कांग्रेस को बार बार हराती है तो हम क्या करें? वो चौबीस में भी हारेंगे, चिंता मत करिए।
लेकिन सर, जितने पक्ष पलटू नेता है कि जो कांग्रेस को छोड़ के भाजपा में आए हैं, उसके तीन या फिर चार ऐसे नेता है कि उनको टिकट मिली है, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि भाजपा के जो जूने, जो पुराने जो नेता है कि जो सच्चे कार्यकर्ता थे, सच्चे नेता थे, उनको नजरअंदाज किया जा रहा है।
भाजपा हमेशा कार्यकर्ताओं का सम्मान करती है, तभी तो भूपेंद्र जी मुख्यमंत्री हैं। अब कई विशेष परिस्थितियों में किसी को दिया गया होगा, लेकिन जो भी आता है भाजपा की रीति नीति संस्कार विचार का सम्मान हमेशा सबको करना।